नमस्ते गाइस, मेरा नाम है अभिमन्यु, स्वागत है आप सभी का speakurbanenglish में। दोस्तों, लाइफ में हमें बहुत बार इन तरीकों के वाक्यों का इस्तेमाल करना पड़ता है, जैसा कि अगर मैं कहूँ बारिश रुक रुक कर हो रही है, पानी रुक रुक कर आ रहा है, बिजली रुक रुक कर आ रही है, हम रुक रुक कर चल रहे हैं। तो दोस्तों रुक रुक कर, रुक रुक कर इन प्रकार के वाक्यों का हम इस्तेमाल अपनी डेली कन्वर्सेशन में बहुत ज़्यादा करते हैं। तो आज के वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं इन प्रकार के सेंटेंसेस को आप इंग्लिश में किस रूल के अकॉर्डिंग फॉर्म कर सकते हो और फिर आप उन्हें एज यूजुअल अपनी डेली कन्वर्सेशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, आइए गाइस शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों इस प्रकार के सेंटेंसेस में सबसे पहली चीज जो आपको ध्यान रखनी होती है वो क्या है, वो ये है कि रुक रुक कर, रुक रुक कर के लिए इंग्लिश में जो वर्ड यूज होता है वो क्या होता है, इंटरमिटेंटली। क्या दोस्तों, इंटरमिटेंटली, इंटरमिटेंटली। ठीक है, अब सेंटेंस देखिए, रूल देखिए बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले सेंटेंस प्लस इंटरमिटेंटली, पहले आपका सेंटेंस आएगा जो किसी भी टेंस में हो सकता है एज यूजुअल, उसके बाद लास्ट में आपका इंटरमिटेंटली। ठीक है, एग्जाम्पल से बेहतर समझेंगे। देखिए, नेट रुक रुक कर चल रहा है, नेट इंटरनेट जो हम यूज करते हैं, इंटरनेट रुक रुक कर चल रहा है, नेट रुक रुक कर चल रहा है। Net is running intermittently, net is running intermittently. ठीक है, मेरी घड़ी रुक रुक कर चलती है, मेरी घड़ी रुक रुक कर चलती है। My watch works intermittently, my watch works intermittently. ठीक है, रुक रुक कर हवा चल रही है, रुक रुक कर हवा चल रही है। The wind is blowing intermittently, the wind is blowing intermittently. ठीक है, रुक रुक कर क्यों बोल रहे हो, रुक रुक कर क्यों बोल रहे हो। Why are you speaking intermittently, why are you speaking intermittently. उसे रुक रुक कर बुखार चढ़ रहा था, उसे रुक रुक कर बुखार चढ़ रहा था। He was getting fever intermittently, he was getting fever intermittently. तो ये था गाइस हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने सीखा कि रुक रुक कर, रुक रुक कर इन प्रकार के सेंटेंसेस को आप इंग्लिश में किस रूल के अकॉर्डिंग फॉर्म कर सकते हो और फिर आप उन्हें अपनी डेली कन्वर्सेशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपने इस वीडियो से भी कुछ ना कुछ ज़रूर सीखा ही होगा। तो मिलते हैं गाइस अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।